तो सोचो अभी फिलहाल जब Roman Reigns अपने करियर के एकदम टॉप पीक के ऊपर है, वो आप सभी के करंट स्मैकडाउन के अंदर यूनिवर्सल चैंपियन भी हो, काफ़ी अच्छी रेटिंग्स भी ड्रॉ कर रहे हैं, तो WWE अगर Roman Reigns को इन फ्यूचर एक टॉप सुपरस्टार की जगह एक मिड कार्ड रेसलर की तरह यूज़ करने लग जाए तो सुनने में काफ़ी ज़्यादा वियर्ड लगेगा, प्लस हमें देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अजीब और गरीब लगने वाला है, क्योंकि रिसेंटली एक बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट न्यूज़ आ चुकी है सामने और WWE आने वाले टाइम में Roman Reigns को टॉप सुपरस्टार की तरह नहीं यूज़ करेगी। इसके बारे में एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे, आने वाले रॉ के एपिसोड के बारे में करेंगे बात। वहां पर WWE की तरफ से कुछ बड़े मैचेस अनाउंस कर दिए गए हैं एंड ऑर्टन का भी एक फर्स्ट एवर मैच WWE में होने वाला है। सिजारो और जे उसो का जब मैच हुआ स्मैकडाउन के अंदर मेन इवेंट, तो क्या इस स्मैकडाउन की रेटिंग, इसके बारे में भी करेंगे बात। keith lee ने भी अपनी WWE future को लेकर कुछ बड़ी बातें एड्रेस की हैं, साथ ही में जॉन सीना के बारे में भी इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, क्योंकि करंट NXT champion ने कहा है कि अब वो रेडी हैं कि वो जॉन सीना को WWE से कर दे रिटायर और वो करना चाहते हैं जॉन सीना से उनके फाइनल मैच के अंदर रेसल। तो भाई ये वो कुछ बातें जिनके बारे में इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। Q&A video भी फॉर श्योर आएगी आज शाम तक एंड डेफिनेटली आपको इस वीडियो को भी मिस नहीं करना चाहिए। So without wasting any time let's begin this video. तो भाई शुरू करते हैं वीडियो को सबसे पहली अपडेट एंड न्यूज के साथ, जो कि इस हफ्ते स्मैकडाउन के शो के बारे में जुड़ी है, जहां पर मेन इवेंट के अंदर सिजारो एंड जे उसो आमने सामने आए थे और जो शो की स्टार्टिंग है वो सिजारो और Roman Reigns के एक कॉन्फ्रंटेशन के साथ हुई थी। तो बात आती है भाई स्मैकडाउन की रेटिंग्स कितनी आई, क्योंकि I think काफी सारे जो लोग थे स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड थे। रेसलमेनिया के बाद पहला स्मैकडाउन का शो था, जो चीजें यूनिवर्सल टाइटल में हुई रेसलमेनिया के अंदर, तो उसके बाद क्या फॉल आउट होगा, I think ये सारी चीजें जो है काफी लोग देखना चाहते थे। लेकिन जो स्मैकडाउन की रेटिंग आई है वो WWE के लिए थोड़ी अनफॉर्चुनेट जरूर रहेंगी, क्योंकि इस हफ्ते जो स्मैकडाउन के एपिसोड की एवरेज व्यूअरशिप आई है वो आई है 1.9965 मिलियन व्यूअर्स, यानी कि 2 मिलियन से भी थोड़ी सी जो कम है वो व्यूअरशिप इस हफ्ते स्मैकडाउन के एपिसोड को मिली है। अगर मैं पिछले हफ्ते की बात करूं तो पिछले हफ्ते स्मैकडाउन को व्यूअरशिप मिली थी 2.0795 मिलियन व्यूअर्स। तो देखने में ऐसा लगता है कि इस हफ्ते स्मैकडाउन के शो के अंदर जो फैंस थे उन्होंने ज़्यादा शो को देखा नहीं है, या फिर मे बी ये हो सकता है कि जो शो की स्टार्टिंग वो अच्छी रेटिंग के साथ हुई हो, लेकिन जब मेन इवेंट के अंदर पता लगा कि सिजारो और जे उसो आमने सामने आएंगे तो शायद रेटिंग्स थोड़ी सी कम होगी। जो भी है मेरे हिसाब से WWE एक बार जरूर सोचेगी कि जब फैंस इस एपिसोड के लिए एक्साइटेड थे तो रेटिंग्स कैसे कम हो गई। इस थोड़ी सी कम रेटिंग के बारे में आपका क्या सोचना है कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोग बता सकते हो। लेकिन अब हम लोग बढ़ लेते हैं आज की हमारी नेक्स्ट अपडेट की तरफ, और नेक्स्ट अपडेट इस बार अपकमिंग मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के बारे में जुड़ी है, जो कि मेरे हिसाब से इस बार एक रॉ का अच्छा एडिशन हो सकता है। अगर मैं पिछले हफ्ते रॉ के एपिसोड की बात करूं तो भाई जिस हिसाब से हमने शो सोचा था उतना बेहतर शो भी नहीं गया था। प्लस मेन इवेंट के अंदर एक बार फिर ड्रू मैकेंटायर को टाइटल अपॉर्चुनिटी भी मिलती है। लेकिन मेरे हिसाब से आने वाला रॉ का एपिसोड थोड़ा इंटरेस्टिंग हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी WWE की तरफ से दो बहुत ही बड़े मैचेस और एक सेगमेंट अनाउंस कर दिया गया है। जो सेगमेंट अनाउंस हुआ है वो ड्रू मैकेंटायर को लेकर हुआ और आने वाले मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में जो ड्रू मैकेंटायर है वो मेनली कुछ आंसर्स चाहते हैं MVP से कि क्यों पिछले हफ्ते फॉर्मर रेट्रीब्यूशन के मेंबर्स ने उनके ऊपर हमला किया। तो मेनली इन दोनों के बीच एक प्रोमो सेगमेंट होगा और मे बी उसके बाद जो रेट्रीब्यूशन के दोनों मेंबर्स ने अटैक किया था उनके और ड्रू मैकेंटायर के बीच एक हैंडीकैप मैच हो सकता है। प्लस आस्का और शार्लेट फ्लेयर के बीच एक सिंगल्स मैच भी ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया। तो देखने में मजा आएगा कि इन दोनों का जब आमना सामना होता है तो इस मैच में कौन जीता हुआ नजर आता है। इसके अलावा जो एक बड़ा मैच अनाउंस हो चुका है वो इस बार ब्रॉन स्ट्रोमन को लेकर अनाउंस हुआ है और WWE ने Braun Strowman and Randy Orton के बीच एक सिंगल्स मैच अनाउंस कर दिया है, जो कि WWE की हिस्ट्री में पहली बार मैच होने वाला है। WWE इस मैच को कुछ इस तरीके से फर्स्ट एवर सीन मैच करके एडवर्टाइज कर रही है और WWE ने बताया कि भाई दोनों को रेसलमेनिया के अंदर बड़ी विक्ट्रीज मिली थी, लेकिन देखना होगा आने वाले रॉ के एपिसोड में कौन सा सुपरस्टार मोमेंटम लेता है और मे बी इनमें से जो विनर है वो यूएस चैंपियन शेमस को भी चैलेंज कर सकता है। देखते हैं आने वाले टाइम में क्या कुछ होता है और आने वाले रॉ का एपिसोड मेरे हिसाब से एक बेहतर शो भी हो सकता है। लेकिन अब हम लोग बढ़ लेते हैं आज की हमारी नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि इस बार the limitless Keith Lee के बारे में जुड़ी है। अभी फिलहाल कीथ ली कब WWE के अंदर रिटर्न करेंगे इसका कोई भी अता पता नहीं है। चलो फाइनली जो अलिस्टर ब्लैक हैं उनकी WWE return के जो प्रोमोज हैं वो तो शूट होने लग गए हैं। उन्होंने एक प्रोमो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के ऊपर भी पोस्ट किया था। इसका मतलब ये कि जो अलिस्टर ब्लैक की रिटर्न है वो तो काफ़ी जल्दी हमें WWE में एक बार फिर से दिखाई देगी, लेकिन जो कीथ ली है WWE में वो दिखाई दे नहीं रहे हैं, उनके रिटर्न अपडेट कोई आ नहीं रही है। तो एक जो WWE fan है वो रिसेंटली अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए कीथ ली को लेकर एक पोस्ट डालता है और वो कीथ ली के जो NXT वाले GIF थी वो यहाँ पर पोस्ट करता है और वो कहता है मैं कीथ ली को काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। तो इसको लेकर जो कीथ ली है फाइनली हमें रिप्लाई देते हुए नजर आते हैं, उसका स्क्रीनशॉट आप लोग देख ही पा रहे होगे। कीथ ली यहाँ पर लिखते हैं कि मैं भी आप सभी को काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। आप सभी ने अपने जो इमोशंस है, अपने जो सेंटिमेंट्स है वो DM करके, ट्वीट्स करके, कमेंट करके आप सभी ने बताया कि आप मुझे कितना ज़्यादा मिस कर रहे हो। मैं भी आप सभी की तरह ही हूँ और मैं अपनी जो रिटर्न की लड़ाई है वो कभी नहीं छोड़ने वाला हूँ और काफ़ी जल्दी मैं वापस आऊँगा और सारी चीज़ों का मैं कवर करने वाला हूँ। यानी कि जो सारा उनका प्यार है भाई उस चीज़ को जो कीथ ली है वो WWE में अपने रिटर्न के बाद दिखाते हुए नजर आएंगे। और कीथ ली ने यहाँ पर यह भी कहा कि वो जो अपनी रिटर्न की लड़ाई है वो कुछ इस तरीके से करने वाले हैं जो कि कभी न किसी ने पहले की नहीं होगी। तो लगता है ऐसे कि शायद कीथ ली को भी रोका जा रहा है उनकी WWE return के लिए, या फिर WWE के पास आइडिया नहीं है कि हम लोग कीथ ली को किस तरीके से बुक कर सकते हैं। विंस मैकमैन का मानना यह था कि कीथ ली को कुछ ट्रेनिंग वगैरह की जरूरत है। तो समझ नहीं आ रहा कि कीथ ली की रिटर्न होगी कब। अभी फिलहाल WWE ने कुछ सुपरस्टार्स को रिलीज की है, तो शायद कीथ ली सोच रहे होंगे भाई मुझे यूज ना करो तो मुझे निकाल ही दो। बाकी इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है जब कीथ ली ने रिसेंटली अपने रिटर्न को एड्रेस किया है और उनका कहना यह कि उनको रिटर्न के लिए अपनी लड़ाई करनी पड़ेगी और वो जी जान से लड़ाई करने वाले हैं। आपका इसको लेकर क्या रिएक्शन है, क्या ओपिनियन है, आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर शेयर कर सकते हो। होप यही करूंगा कि WWE just Keith Lee को वेस्ट ना करे और काफी जल्दी उनकी मेन रोस्टर के अंदर हमें एक बार फिर रिटर्न करवाती हुई नजर आए।
लेकिन अब हम लोग बढ़ लेते हैं आज की हमारी सेकंड लास्ट अपडेट की तरफ और सेकंड लास्ट अपडेट इस बार Cenation leader 16 time world champion John Cena के बारे में जुड़ी है और करंट NXT champion ने कहा है कि अब वो रेडी हैं जॉन सीना को WWE से रिटायर करने के लिए और वो चाहते हैं जॉन सीना का फेस करना सीना के WWE के आखिरी मैच में। और करंट NXT champion अभी फिलहाल कौन है ये बात तो हम सभी जानते हैं, वो Karrion Kross हैं। और रिसेंटली Karrion Kross से बात कहते हैं कि भाई उन्हें जॉन सीना का WWE के आखिरी मैच के अंदर फेस करना है। अब होता है कि रिसेंटली जो WWE fan है वो अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए बताता है कि भाई फाइनली अब वो टाइम आ चुका है जब जॉन सीना को WWE से एक हाईएस्ट नोट के ऊपर एग्जिट लेना पड़ेगा और जॉन सीना ने कभी भी Karrion Kross जैसे अपोनेंट का फेस नहीं किया है और उनके हिसाब से अगर Karrion Kross और जॉन सीना का मैच होगा तो उसका रिजल्ट वही होने वाला है जो कि NXT की उनकी दूसरी टाइटल विन का था, जब उन्होंने फिन बैलर को एक डोमिनेट वे में हरा दिया था और वो फिर से NXT champion बन गए थे। तो इसको लेकर Karrion Kross भी अपना रिप्लाई देते हैं या फिर कह लो रिस्पॉन्स देते हैं और रिस्पॉन्स भी आप लोग देख ही पा रहे होगे। वो लिखते हैं ये मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा सम्मान वाली बात होगी, यानी कि काफ़ी ज़्यादा उनके लिए ऑनरेबल बात होगी अगर वो जॉन सीना का उनके आखिरी मैच के अंदर फेस करते हैं। और इस चीज़ के लिए भी फिलहाल Karrion Kross पूरे तरीके से रेडी हैं। अब लगता है ऐसे कि Karrion Kross का भी स्टार्टिंग से मूड बना हुआ कि वो जॉन सीना को उनके आखिरी मैच के अंदर फेस करें, जिस हिसाब से भी फिलहाल Karrion Kross के NXT के अंदर बुकिंग हो रही है, उन्हें बहुत ज़्यादा डोमिनेट दिखाया जा रहा है। अब वो टाइम ज़्यादा दूर रहेगा आने के जब एक बार Karrion Kross हमें मेन रोस्टर में आते हुए नजर आएंगे। अभी फिलहाल जॉन सीना कुछ नहीं तो WWE के साथ आने वाले 1-1.5 साल या फिर 2 साल तक तो हमें आते हुए नजर आएंगे, चाहे वो सिर्फ बड़े शोज के अंदर आए, मे बी समर स्लैम या फिर रेसलमेनिया में एक बार फिर उनकी रिटर्न हो सकती है। तो शायद चांसेस तो कहीं ना कहीं बनते हैं कि इन फ्यूचर Karrion Kross और जॉन सीना हमें आमने सामने आते हुए नजर आए। अब वो क्या जॉन सीना के पूरे WWE career का एक आखिरी मैच होगा या फिर नहीं, ये जरूर चीज देखने वाली रहेगी। आपके हिसाब से क्या सही में Karrion Kross और जॉन सीना का आने वाले टाइम में एक मैच होना चाहिए या फिर नहीं, जहां पर Karrion Kross कर दें जॉन सीना को WWE से रिटायर? आपका क्या इसको लेकर ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोग शेयर कर सकते हो। वैसे मेरे हिसाब से जॉन सीना भी एक NXT superstar को ग्रो करने के लिए, उसको पुश देने के लिए कभी भी इस चीज से मना नहीं करेंगे और हम जानते हैं कि John Cena WWE future के बारे में कितनी ज्यादा परवाह करते हैं। बाकी देखो आने वाले टाइम में क्या होता है, कभी इन दोनों का मैच होता है या फिर नहीं। लेकिन अब हम लोग बढ़ लेते हैं आज की हमारी सबसे बड़ी एंड सबसे ब्लॉकबस्टर अपडेट की तरफ, जो कि इस बार current universal champion the tribal chief head of the table Roman Reigns के बारे में जुड़ी है। और आप लोग खुद सोचो अभी फिलहाल जब roman reigns अपने WWE career के एकदम टॉप पीक के ऊपर आ चुके हैं और अचानक से अगर WWE अपने यूनिवर्सल चैंपियन को एक टॉप सुपरस्टार की जगह एक मिड कार्ड रेसलर या फिर as a second option SmackDown के अंदर यूज करेगी तो हमें देखने में बहुत ही ज्यादा वियर्ड लगेगा, क्योंकि भाई रिसेंटली कुछ बहुत ही बड़ी रिपोर्ट्स आ चुकी है सामने और ये जो रिपोर्ट्स है वो स्पोर्ट्स इलस्ट्रेटेड की तरफ से आई है सामने और इनका मानना ये है कि अभी फिलहाल बैक स्टेज के ऊपर बातें चल रही है कि हम बायंका ब्लेयर को स्मैकडाउन का टॉप सुपरस्टार बनाएंगे और पूरा जो स्मैकडाउन है अब वो साशा बैंक्स या फिर बायंका ब्लेयर के इर्द गिर्द घूमने वाला है, क्योंकि जिस हिसाब से रेसलमेनिया के इन दोनों का मैच को लेकर रिएक्शन WWE को मिला था उनको ये लगता है कि Roman Reigns से ऊपर जो है उन्हें बायांका ब्लेयर को रखना चाहिए। और अभी फिलहाल आने वाले टाइम में WWE ये सोच रही है कि बायांका ब्लेयर को स्मैकडाउन का टॉप सुपरस्टार बनाया जाए और Roman Reigns जो कि भी फिलहाल यूनिवर्सल चैंपियन है उन्हें एज अ सेकंड ऑप्शन यानी कि टॉप सुपरस्टार से थोड़ा सा नीचे रखा जाए। इसका मतलब ये कि आने वाले टाइम में बायांका ब्लेयर स्मैकडाउन के शो को मेन इवेंट करेंगी, उनके जो सेगमेंट्स है मे बी स्मैकडाउन के मेन इवेंट के अंदर होंगे। अब मेरे हिसाब से काफ़ी बेकार डिसीजन रहने वाला है। I know Bianca Belair काफ़ी ज़्यादा अच्छी चैंपियन है, उन्हें रेसलमेनिया के अंदर रिएक्शन मिला काफ़ी तगड़ा वाला फैंस की तरफ से। फैंस काफ़ी खुश थे कि बायांका ब्लेयर न्यू चैंपियन बन गई, सोशल मीडिया के ऊपर उन्हें काफ़ी ज़्यादा अटेंशन मिली। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप उस चीज़ को बार बार स्मैकडाउन के अंदर दिखाओगे, बायांका ब्लेयर को मेन इवेंट वाली चीज़ों के अंदर डालोगे, तो शायद ये चीज़ें स्मैकडाउन की रेटिंग के लिए काम नहीं करने वाली हैं। Roman Reigns एक अलग चीज़ है, या फिर कह लो Roman Reigns का जो करेक्टर है अभी फिलहाल एक अलग लेवल का है और मेरे हिसाब से उसे देखने में बहुत कम लोग होंगे जो कि बोर होंगे। हाँ, कभी कभार ऐसा होता है कि एक आध हफ्ते के अंदर हम लोग रोमन का वही अगर सेम चीज़ देखते हैं तो उस चीज़ को हम लोग देख के बोर हो जाते हैं। लेकिन बायांका ब्लेयर को इस चीज़ के कारण मेन इवेंट के डालना या फिर कह लो उनको तगड़ा पुश देना WWE के अंदर Roman Reigns की जगह पे शायद एक खराब डिसीजन हो सकता है। WWE के फैंस जरूर वुमेन रेसलिंग से प्यार करते हैं, लेकिन शायद Roman Reigns के ऊपर रखना WWE की बड़ी गलती हो सकती है और इससे स्मैकडाउन की रेटिंग के ऊपर भी बहुत बड़ा फर्क आ सकता है। और मे बी आप आने वाले टाइम में ये देख सकते हो स्मैकडाउन के शो में कि शो की ओपनिंग तो रोमन करेंगे, लेकिन शो की जो क्लोजिंग है या फिर एंडिंग है वो हमें बायांका ब्लेयर या फिर कोई भी जैसे स्मैकडाउन की टॉप वुमेन सुपरस्टार है, बेली होगी, साशा बैंक्स होगी, वो करते हुए नजर आएंगी। इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है? क्या आपके हिसाब से क्या सही में बायांका ब्लेयर को Roman Reigns से ऊपर पुश देना चाहिए और क्या Roman Reigns को एज अ सेकंड ऑप्शन और बायांका ब्लेयर को as a top option WWE को रखना चाहिए या फिर नहीं? मेरे हिसाब से खराब डिसीजन रहेगा। आपका जो ओपिनियन है आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर लेकिन शेयर कर सकते हो। और भाई आज की जो ये वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है आप लोग नीचे वीडियो को ऑफकोर्स लाइक कर सकते हो। वीडियो को लाइक करने के साथ आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को भी कर सकते हो प्रेस, ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल पर कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग कमाल के नौ भी फ्रेश अपडेट जानने को मिलते रहे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर आके आपसे काफ़ी जल्दी मिलता हूँ। Till then bye bye, take care.